Hello friends, welcome to my channel. और आप सभी कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ आप सभी मज़े में होंगे। फ्रेंड्स, मार्च का महीना चल रहा है और आप देख रहे हैं petunia के ऊपर अभी भी कितने अच्छे से फ्लावरिंग हो रही है। ये अभी बहुत अच्छे से फ्लावरिंग कर रहा है और इसी के ऊपर सीड पॉट भी आ चुके हैं। तो आज का जो वीडियो है इसमें हम यही बात करेंगे कि कैसे petunia प्लांट के सीड्स जो है वो हम कलेक्ट करके स्टोर करके रख सकते हैं नेक्स्ट सीज़न के लिए। तो मैं जो अपने सारे पेटूनियाज हैं उनके ऊपर जो जो सीड आ चुके हैं उनको कलेक्ट करके नेक्स्ट सीज़न के लिए रख लेती हूँ। और बेसिकली फ्रेंड्स, ये जो सीड है ये तब बनते हैं जब इनके ऊपर मधुमक्खी या भंवरे या तितलियाँ जैसे मंडराती हैं और वो आती हैं, तो उसके बाद मैंने नोटिस किया है कि उस प्लांट के ऊपर ज़्यादा सीड पॉट बनते हैं और कुछ के ऊपर मैंने देखा बहुत कम है या है ही नहीं, तो ऐसा भी होता है। तो इस चीज़ को भी आप ध्यान दीजिएगा कि आपके अगर पौधे के ऊपर, फूलों के ऊपर तितली, मधुमक्खी और भंवरे वगैरह मंडराते हैं तो उससे भी सीड पॉट बनते हैं। और ये कैसे होते हैं ये देखिए फ्रेंड, मैं आपको दिखाती हूँ। ये फूल का पीछे का हिस्सा है जो फूल मुरझा जाता है, उसके बाद देखिए इस तरीके से तैयार हो गया है। ये इसका सीड पॉट है, तो इसको हम तोड़ लेंगे और इसमें बहुत ही बारीक से आप देखेंगे काले रंग के, और मैं आपको निकाल के दिखाती हूँ। ये देखिए, ये बहुत काले, राई से भी बहुत बारीक होते हैं और एक सीड पॉट के अंदर आपको काफ़ी सारे, पचास साठ कम से कम ये होंगे, तो इतने आपको सीड्स मिल जाते हैं। तो इनको आप जो है निकाल के कांच की शीशी में या किसी एयर टाइट डब्बे में रख सकते हैं। और मैं कांच की छोटी-छोटी शीशियाँ मैंने अरेंज कर रखी हैं तो उनके अंदर रखती हूँ। जो टेम्परा कलर या ये पोस्टर कलर आते हैं उन्हीं की शीशी जब खाली हो जाती है उसे धो के और उसको सुखा लेती हूँ अच्छे से, उसके अंदर मैं डाल के नेक्स्ट सीज़न के लिए इन्हें रख लेती हूँ। तो ये इस तरीके से आप सारे कलेक्ट कर सकते हैं। petunia के सीड्स यहीं से मिलते हैं, तो आप इन्हें रख लीजिए, नेक्स्ट सीज़न में ये काम आएंगे और एक ही उससे आपके बहुत सारे प्लांट तैयार हो जाएंगे एक सीड पॉट से। तो ये देखिए इतने सारे इसमें मिल गए हैं। इसमें कोई भी ख़ास वो नहीं है, आप इस तरीके से petunia के कलेक्ट कर सकते हैं। ये अभी काफ़ी अच्छे से फ्लावरिंग कर रहा है और अभी और करेगा। तो इसको आप अगर धूप वैसे तो चाहिए पर गर्मियों की धूप जो है नहीं झेल पाता है, तो आप थोड़ी सी छाया में रखेंगे तो और अच्छी फ्लावरिंग करता है। तो फ्रेंड्स, आज का वीडियो अगर आपको पसंद आया है और ये इन्फॉर्मेशन पसंद आई है तो मेरे इस वीडियो को लाइक कीजिएगा। मेरे चैनल पे नए हैं, अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए बाय।